हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं journal entry आपको वन शॉट में कराऊंगी। सारी journal entry आपको यहीं पर अवेलेबल होंगी एक ही वीडियो में। देखो, journal entry करने से पहले सबसे पहले आपको ये पता लगना चाहिए कि कोई पर्सन आ रहे हैं क्या, तो मतलब पर्सनल का रूल होगा, या फिर कोई चीज़ें हैं, थिंग्स, थिंग्स मतलब एसेट्स हैं क्या। अगर कोई एसेट्स आ रही हैं या जा रही हैं तो रियल का रूल लगेगा, और कोई इनकम हो रही हो या कोई एक्सपेंसेस हो रहा है तो किसका रूल लगेगा, नॉमिनल का रूल लगेगा। ठीक है, तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। दूसरी बात, जैसे कोई पर्सन आ रहा हो, किसी का भी नेम, ठीक है, किसी का भी नेम, राम, मोहन, सोहन, कोई भी नेम हो, ठीक है, तो वो पर्सनल का रूल होगा। कोई थिंग्स होंगी या एसेट्स होंगी तो रियल का रूल लगेगा, और नॉमिनल इनकम या एक्सपेंसेस होंगे तो इसका रोल लगेगा। अब देखो तुम्हें जैसे कैसे पहचानना है। Purchase goods from Ram, Ram है लेकिन क्या आ गया राम के साथ, कैश आ गया। राम के साथ क्या आ गया, कैश। तो जब भी नेम के साथ क्या है, नेम के साथ प्लस कैश है, तो हम नेम को क्या करेंगे, इग्नोर कर देंगे। ठीक है, क्योंकि हमने जब उससे पैसे दे दिए या ले लिए तो हमें उसके नेम से कोई मतलब नहीं है। अब देखो ध्यान से सुनो, और जब भी गुड्स परचेज करते हैं, गुड्स के लिए वर्ड आता है परचेज, अगर खरीदते हैं तो परचेज और बेचते हैं तो सेल्स। गुड्स कोई भी ऐसी चीज़ नहीं, गुड्स में बहुत सारा मटेरियल होता है, इसलिए उसको डायरेक्ट परचेज या सेल के नाम से कंसिडर करते हैं। अगर कोई फिक्स एसेट है जैसे प्लांट, मशीनरी, फर्नीचर, तब तो उनका नेम आएगा, वरना बचा कुचा सारा स्टॉक किस में आ जाता है, खरीदा है तो परचेज अकाउंट डेबिट कर देते हैं और बेचा है तो सेल्स अकाउंट क्रेडिट कर देते हैं। दूसरी बात, ये सारी बातें करने के बाद अब तुम ध्यान से देखना, कुछ चीज़ें मैं ऐसी भी बता दूंगी कि वो हमेशा डेबिट ही होती हैं और हमेशा क्रेडिट ही होती हैं, इससे भी तुम्हें बहुत हेल्प मिलेगी। अगर तुम लोग अगर लॉजिक को नहीं समझ सकते तो तुम डायरेक्ट याद कर सकते हो। अब देखो क्या कह रहा है, परचेज गुड्स, तो गुड्स का मतलब है स्टॉक, मटेरियल। एक तो चीज़ आई है और किससे आई है, कैश गया है, तो दोनों में क्या क्या चीज़ आ रही है, रियल ही आ रहा है और रियल ही जा रहा है। देखो स्टॉक किस में आएगा, चीज़ है क्योंकि, और कैश से आ रहा है तो कैश भी क्या है, एक चीज़ है, मतलब थिंग्स ही है, पैसा भी एक चीज़ है, बंदा तो है नहीं, ठीक है। तो पैसा ही क्या आ रहा है, खरीदा है तो क्या आ रहा है, स्टॉक, और क्या जा रहा है, पैसा। तो रूल क्या है, डेबिट वर्ड कम्स इन, आ क्या रहा है, स्टॉक। स्टॉक के लिए मैंने वर्ड बताया क्या यूज करते हैं, परचेज। तो एंट्री क्या बनेगी आपकी, फर्स्ट की, फर्स्ट की एंट्री क्या बनेगी, क्या आ रहा है, गुड्स, तो यहाँ पर आ जाएगा परचेज अकाउंट डेबिट, क्योंकि दोनों ही किसके हैं, रियल के, और रियल का क्या रूल है, डेबिट वर्ड कम्स इन, तो जो आ रहा है वो डेबिट और क्रेडिट वर्ड गोज आउट, क्योंकि पैसा जा रहा है इसलिए ये क्रेडिट हो जाएगा। कितने हज़ार का, ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है।
उसके बाद क्या कह रहा है? Sales to Shyam for cash. अब देखो सेल्स, सेल्स का मतलब क्या है? चीज़ें जारी होंगी, तो ये भी किसमें आएगा? रियल में एक तरह से, मतलब स्टॉक ही तो क्या किया होगा? सेल किया होगा। और दूसरा क्या जा रहा होगा? सेल से क्या आएगा? पैसा आएगा, कम्स इन होगा। और पैसा भी क्या है? रियल चीज़ों में ही आता है, ठीक है। तो अब इस ध्यान से समझना आप कि क्या जा रहा है। स्टॉक तो जा रहा है और क्या आ रहा है? पैसा। और पैसा जहाँ भी दिख जाए ना आपको तो वो क्या होता है? रियल। और रियल का क्या रोल है? जहाँ भी पैसा दिख जाए आएगा। कैश को याद रख लो, कैश आएगा तो हमेशा डेबिट होगा, फिर किसकी वजह से वो तुम लिख देना। और कैश जाएगा तो हमेशा क्या होगा? क्रेडिट होगा, ठीक है। अब अगर तुम्हें कैश ही दिख जाए, शाम को सेल किया तो पैसा आएगा, आएगा तो डेबिट what comes in, क्योंकि रियल का रूल लगेगा। तो यहाँ पर एंट्री क्या बनेगी? कैश अकाउंट डेबिट टू। अगर यहाँ पर क्या होता, कैश ना लिखा होता तो तो नेम आता शाम, लेकिन जहाँ भी कैश आ जाता है वहाँ पर नाम से कोई मतलब नहीं होता। तो किसकी वजह से पैसा आ रहा है? सेल्स की वजह से, ठीक है। कितना? टेन थाउजेंड। यहाँ तक समझ में आ गया। उसके बाद मशीनरी परचेज, मशीनरी मेरी क्या है? एसेट है। और एसेट्स भी कौन सी एसेट्स है? फिक्स्ड एसेट है। कौन सी एसेट है? फिक्स्ड। परचेज करिए इतने की, तो कुछ नहीं कह रहा ना, और नेम भी, तो हम क्या कंसीडर करेंगे कि कैश में ही खरीदी होगी। अगर सिर्फ नेम होता, ओनली नेम, तो तो हम क्रेडिट सोचते, लेकिन कुछ नहीं लिखा तो हम क्या कंसीडर करते हैं कि कैश में ही खरीदी होगी। तो मशीनरी, मशीनरी क्या है मेरी? रियल में आती है, तो रियल का क्या रूल है? डेबिट वर्ड कम्स इन और credit word goes out. Obviously क्या जा रहा होगा? पैसा। और मैंने बता दिया पैसा जाएगा तो क्रेडिट होगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगी? मशीनरी, क्योंकि ये फिक्स एसेट है इसलिए इसका नेम आएगा। टू पैसा जाएगा, जाएगा तो क्रेडिट होगा। कितना? वन लाख, ठीक है। उसके बाद कह रहा है सेल्स फर्नीचर। अब फर्नीचर बेका है, फर्नीचर बेका है, कुछ नहीं लिखा हुआ तो ऑब्वियसली किसमें बेका होगा? कैश, उधार तो बेका नहीं होगा। तो फर्नीचर क्या है? एसेट है। एसेट किसमें आती है? रियल, और जा रहा है तो रियल का क्या रूल है? क्रेडिट what goes out, जो जा रहा है वो क्रेडिट, और ऑब्वियसली क्या आएगा? पैसा। जैसे ही पैसा आए उसे डेबिट कर दो। फर्नीचर बेचने से क्या आ रहा है? पैसा आ रहा है टू फर्नीचर, तो फर्नीचर क्या है? क्रेडिट what goes out, कितने का है? फिफ्टी थाउजेंड का। यहाँ तक समझ में आ गया। Goods return for rupees by Shyam, Shyam ने हमें रिटर्न किए हैं तो हमने इसका मतलब बाय शाम या फ्रॉम शाम आ जाए, या फिर क्या आ जाए फ्रॉम, इसका मतलब है हमने उसे सेल्स की होंगी और उसने हमें रिटर्न की है। तो सेल्स है ना हमेशा हंड्रेड परसेंट क्रेडिट होता है, कभी भी डेबिट नहीं हो सकता। और अगर सेल्स क्रेडिट है तो सेल्स रिटर्न क्या होगा? डेबिट हो जाएगा। तो बंदे ने सेल्स रिटर्न अकाउंट डेबिट जिसने भी किए हैं, किसने किए हैं? राम ने, टू राम।
राम अकाउंट नहीं लिखेंगे क्योंकि पर्सनल के साथ अकाउंट नहीं आता। कितने की? दो हज़ार की। समझ गए आप? सेल्स हमेशा क्रेडिट होता है हंड्रेड परसेंट और sales return hundred percent debit होता है। कोई भी चांसेस नहीं है क्रेडिट या डेबिट होने का, मतलब ये क्रेडिट ही होता है और ये डेबिट ही होता है। उसके बाद क्या कह रहा है? सैलरी पेड, सैलरी पे की है तो क्या जाएगा? कैश क्या है? जाएगा, जाएगा तो मतलब कैश क्या है? रियल है, और रियल पैसा जाएगा तो मैंने बता ही दिया क्रेडिट होगा। तो यहाँ पर तुम क्या कर लोगे? सैलरी पे करिए तो क्या लिखोगे आप? Salary account debit, salary account debit. वैसे भी क्या है? सैलरी क्या है? नॉमिनल है, और नॉमिनल में क्या है? खर्चा है, तो एक्सपेंसेस एंड लॉसेस क्या होते हैं? डेबिट होते हैं हमेशा, क्योंकि क्या किए? पेड। क्या देखोगे? पेड किए तो एक्सपेंसेस है, और नॉमिनल का क्या रूल है? Debit all expenses and losses और credit all incomes and gain. ठीक है, तो सैलरी तो पे करी, लेकिन जाएगा भी तो सही कुछ, तो ये किसका है? नॉमिनल प्लस कौन बन रहा है दूसरा? रियल। इसमें दोनों दे, या तो नॉमिनल देख लो, लॉस अगर डेबिट होंगे तो पैसा जाएगा, या रियल देखो कि सैलरी पे करिए तो पैसा जाएगा, तो क्रेडिट what goes out, ठीक है, टू कैश अकाउंट। या तो ये देख लो क्रेडिट what goes out किसकी वजह से, या सैलरी क्योंकि एक्सपेंसेस है तो पैसा जाएगा, ऐसे देख लो। उसके बाद कमीशन रिसीव्ड, अब ये क्या है? इनकम है एक तो, और क्या मिलेगा इससे? पैसा आएगा, कैश, कैश क्या है? रियल है। या तो ये देख लो कि पैसा आएगा, आएगा तो डेबिट होगा, ठीक है, और किसकी वजह से आ रहा है? टू कमीशन। या तो ये देख लो, और या फिर कमीशन क्या है? इनकम है, और इनकम ऑलवेज क्या होती है? क्रेडिट। अगर इनकम क्रेडिट होती है तो किसकी वजह से? अगर इनकम आएगी तो ऑब्वियसली पैसा ही आएगा उसके बदले, ठीक है। कमीशन अकाउंट कितना? Five hundred. क्लियर हो गया?